Hello students, this is Ritu Sharma, welcome back to my YouTube channel EduFlight. ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है जो DU Cut off 2020 का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि एक्चुअल में जो ड्यू की Cut Off आती है उसको कहाँ से और कैसे देखते हैं, और Cut Off के साथ साथ हमें छोटी छोटी बातें होती हैं जिनका ध्यान रखना होता है। एडमिशन कब से कब तक लेना है, कब आगे वाली Cut Off आने वाली है उसका भी ध्यान रखना होता है, रिलैक्सेशन कितना मिल रहा है Cut Off में गर्ल्स के लिए, किसी किसी कॉलेज में रिलैक्सेशन होता है कि जैसे Cut Off गई है आपकी 95%, ठीक है, तो गर्ल्स के लिए सपोज 1% रिलैक्सेशन है तो उनको 94 पर भी एडमिशन मिल जाएगा, है ना। तो काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें पता होना चाहिए Cut Off से रिलेटेड। तो यही सब बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आप ये जानना चाहते हो सारी ही बातें तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, थोड़ा सा भी स्किप मत करना, नहीं तो आप कोई ना कोई पॉइंट ज़रूर मिस कर दोगे यहाँ पर जो कि आपको नहीं पता होगा। ओके, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखना है। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो, ताकि आगे भी आपकी Cut Off से रिलेटेड कोई और नोटिफिकेशन आती है, अपडेट आती है ना, उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि Cut Off के बारे में उनको भी नॉलेज हो जाए। तो सबसे पहले देखो, जब ड्यू की Cut Off आती है ना, तो Cut Off आने से पहले Cut Off का शेड्यूल आता है कि किस दिन कौन सी Cut Off आएगी, पहले से ही प्री डिसाइडेड होता है आपका, वो ड्यू की वेबसाइट पर बता दिया जाता है, न्यूज़पेपर्स में भी आ जाता है शेड्यूल कि किस दिन कौन सी Cut Off आएगी। मैं एक एग्जाम्पल दिखा देती हूँ आपको 2019-20 का, ठीक है। अभी क्योंकि 2020 की Cut Off तो आई नहीं है ना, तो मैंने एक एग्जाम्पल लिया 2019 और 20 की Cut Off का, जो लास्ट ईयर की Cut Off थी आपकी। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि फर्स्ट Cut Off list कब आएगी आपकी, तो जो फर्स्ट Cut Off की नोटिफिकेशन आएगी वो कब तक आएगी, 28/6/2019 को आएगी, ठीक है। ये लिखा हुआ है कि 28/6/2019 को आएगी। इसमें अब जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह होगा, मतलब आप कितने दिन के अंदर एडमिशन ले सकते हो। ऐसा नहीं है कि अगर आपका फर्स्ट Cut Off में नंबर आ गया तो आप कभी तक भी एडमिशन ले, लेते रहोगे, नहीं, 3 दिन का टाइम होता है मैक्सिमम आपके पास एडमिशन लेने का। वो बात अलग है बीच में कोई हॉलीडे पड़ जाए तो 4 दिन तक एक्सटेंड कर देते हैं, अदरवाइज अगर वर्किंग डेज है ना पूरे तो हमें 3 दिन का टाइम मिलता है, ठीक है। जैसे कि 28 को 28 जून को ये Cut Off आई, तो इसकी डेट क्या देखो, 28 से लेके 1 तक, मतलब इसी के बीच में अगर आपका फर्स्ट Cut Off में नंबर आ गया है तो आप इसी डेट के बीच में एडमिशन ले सकते हो, 28 से लेके 1 जुलाई तक जो भी दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद आप एडमिशन नहीं ले पाओगे। फिर उसके बाद क्योंकि सेकंड Cut Off आ जाएगी तो बाकी के बच्चों को चांस दिया जाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही Cut Off आती है उसमें एडमिशन हो गया तो हो गया, नहीं तो नहीं होगा, नहीं, बहुत सारी Cut Off आती है। 2019 में आपकी मतलब कि लास्ट ईयर 8 Cut Off निकाली थी ड्यू ने, और कभी-कभी ये ज़्यादा भी हो जाती है, डिपेंड करता है बच्चों के मार्क्स के ऊपर, ठीक है। तो जैसे एक शेड्यूल आ जाता है पहले शुरू में कि कुछ कुछ Cut Off इतनी डेट को आएंगी, फिर जैसे जैसे इन्हें और आगे Cut Off निकालनी होती है उसका शेड्यूल भी दोबारा से आ जाता है, ठीक है। ये सब हमें कहाँ से पता चलेगा, या तो आप न्यूज़पेपर को फॉलो करते रहिए या आप ड्यू की वेबसाइट को फॉलो करते रहिए। ड्यू की वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी।
फिर उन्होंने बोला कि सेकंड कट ऑफ कब आएगी, चार जुलाई से लेकर इसका जो एडमिशन चलेगा कब तक चलेगा, देखो ये चार जुलाई को आ जाएगी और इसका जो एडमिशन प्रोसेस चलेगा चार से लेके छः जुलाई तक, तीन दिन हो गए ना, चार पाँच और छः, तीन दिन इसका एडमिशन चलेगा। फिर थर्ड कट ऑफ आ जाएगी आपकी नौ तारीख को, ठीक है। तो इस तरीके से पहले से शेड्यूल आ जाता है, तो जब भी वो शेड्यूल आए तो प्लीज़ उसको डाउनलोड कर लो, कहीं पर अपने दिमाग में रखो कि ऐसा कोई शेड्यूल होता है, ताकि आपको पता चल जाए कि सपोज अगर आपका फर्स्ट कट ऑफ में नंबर नहीं आया तो सेकंड में हो सकता है आ जाए, तो सेकंड कट ऑफ आपको पता तो होना चाहिए ना कब आएगी, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो क्या था कि जब तक क्लोजिंग होती है उतने के अंदर अंदर आपको एडमिशन लेना होता है। अगर फर्स्ट कट ऑफ आपकी एक जुलाई को यहाँ पे सपोज हो रही थी टू थाउजेंड नाइनटीन में क्लोज, तो अगर किसी बच्चे का फर्स्ट कट ऑफ में नंबर आया है और वो यहाँ तक एडमिशन नहीं ले पाया तो फिर उसका सेकेंड कट ऑफ में एडमिशन नहीं होगा उस कॉलेज के अंदर, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना। थर्ड कट ऑफ में आपका अगर सपोज आया था नंबर तो आपको वो एडमिशन ले लेना था नौ जुलाई से लेकर ग्यारह जुलाई तक में, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है जो बच्चों को नहीं पता होती। कुछ बच्चे तो सोचते हैं ना कि अभी आगे तक एडमिशन चल रहे हैं और मेरा सेकंड कट ऑफ में सपोज आया है तो डेट निकल जाती है, फिर वो जाते हैं कॉलेज में और कॉलेज वाले उनको क्या कर देते हैं, मना कर देते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई शेड्यूल की बात और डेट की बात कि आपको डेट्स का बहुत ध्यान रखना होता है कट ऑफ जब आती हैं, तो अगर आप जेन्युइनली एडमिशन लेना चाहते हो तो। अब बात करते हैं कि कट ऑफ को चेक कैसे करते हैं, कैसे आती है कट ऑफ। तो जो आपकी कट ऑफ होती है वो ड्यू की वेबसाइट पर भी आती है और ये न्यूज़पेपर्स में भी आती है। तो मैं एक जो ड्यू की वेबसाइट से ही मैंने एक 2019 की कट ऑफ डाउनलोड करी है, फर्स्ट कट ऑफ, मैं उसको वो दिखा देती हूँ आपको कि कैसे उसको देखना होता है, कैसे हमें रिलैक्सेशन का पता चलता है गर्ल्स के लिए या जो अदर रिजर्वेशन मिलता है कास्ट वाइज हमें वो कैसे पता चलता है, ठीक है। तो फटाफट से चलते हैं और उस कट ऑफ को हम देखते हैं। तो ये है डीयू की 2019 की फर्स्ट कट ऑफ। इसमें लिखा हुआ है आर्ट्स एंड कॉमर्स की ये कट ऑफ है क्योंकि साइंस की अलग से आई हुई थी, ठीक है। तो वेबसाइट पे आपको सब कुछ दिया रहता है वहाँ पे, जब आप वेबसाइट पर देखोगे तो, तो यहाँ पे देखो किस तरीके से होता है। इधर यहाँ साइड में कॉलेजेस का नाम होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, कॉलेजेस का नाम है। मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाती हूँ, देखो इधर क्या है, कॉलेज का नाम है, ठीक है। और ऊपर क्या होते हैं सारे सीरीज में कोर्सेज के नाम होते हैं कि आपके किस कोर्स की किस कॉलेज की कितनी कट ऑफ गई है, ठीक है। और यहाँ पे कैटेगरी होती है कि जनरल कैटेगरी की कितनी कट ऑफ गई है, ओबीसी कैटेगरी की कितनी गई है, एससी कैटेगरी कैटेगरी की कितनी गई है, ठीक है। तो इस तरीके से अब यहाँ पे ये जो ब्लैंक है, यानी कि यहाँ पे जैसे ये है आचार्य नरेंद्र देव कॉलेज है ये, ठीक है। अब इसमें यहाँ पे कोर्स क्या है ऊपर, बीए ऑनर्स अप्लाइड साइकोलॉजी। अब यहाँ पे सब कुछ ब्लैंक दे रखा है, इसका मतलब क्या है कि इस कॉलेज में इस वाले कोर्स की कोई भी सीट नहीं है यहाँ पर, ठीक है। इसलिए इन्होंने यहाँ पे कट ऑफ नहीं दे रखी है, ओके। लेकिन आप इस साइड आओगे यहाँ पे, ये मैं इसी का दिखा रही हूँ आचार्य देव वाले का, यहाँ पे इधर आप आते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कुछ कोर्सेज के, जैसे कि बीकॉम ऑनर्स की कट ऑफ यहाँ पे दे रखी है और ऊपर क्या था, जर्नल था, ठीक है, अनरिजर्व था, तो 96% गई है उसकी कट ऑफ। फिर सेकंड लाइन में क्या था यहाँ पे इनका, सेकंड में था ओबीसी, तो ओबीसी की कट ऑफ कितनी गई है यहाँ पे, ओबीसी की गई है 88, इस, इससे नीचे जो कैटेगरी थी उसकी क्या गई है, 83 गई है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से होता है। फिर अगर हम किसी और कॉलेज की बात करें, सपोज यहाँ पर जिसका शुरू में ही दिया हो देख लेते हैं, जैसे कि ये है आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज ये है, ठीक है। तो ये थर्ड, थर्ड वाले इसमें यहाँ पे इन्होंने दे रखा है इसमें, तो यहाँ पे ये कौन सा कोर्स है देख लेते हैं। तो इन्होंने किसकी दी हुई है, ये बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स की दी हुई है, ठीक है। वो कितनी गई है अब यहाँ से देखो, ये वाला हम देख रहे थे आत्माराम वाला, ठीक है। तो आत्माराम में जनरल की जो अभी हम देखा बीए ऑनर्स का, ठीक है, तो जनरल की कितनी कट ऑफ गई है 97, ओबीसी की कितनी गई है 95, है ना, एससी एसटी की कितनी गई है। इस तरीके से यहाँ पे दिए होते हैं हमें सारे कट ऑफ जो होती है, इस तरीके से हमें देखना होता है यहाँ पे, ठीक है। ज-, जिसमें भी यहाँ पे इस वाली रो में दे रखा होगा उसमें मतलब उस कॉलेज में यहाँ पे सीट है, देख लेते हैं किसी ना किसी में तो हो गई यहाँ पे ऑब्वियसली। तो जैसे कि देखो ये दे रखा है, यानी कि ये ऊपर कोर्स कौन सा है, ये कोर्स है कौन सा, बीए ऑनर्स अप्लाइड साइकोलॉजी, ठीक है। तो हर कॉलेज में इसकी सीट्स नहीं होती, जिसमें है उसमें दे रखा है। तो भीमराव अंबेडकर में इसकी सीट्स हैं, तो यहाँ पे आपको कट ऑफ दे रखी है, जनरल की गई 92, ओबीसी की 85, इस तरीके से यहाँ पे कट ऑफ दे रखी है हमें, ठीक है। तो इस तरीके से देखना होता है। ऊपर से इधर से हमें क्या देखना है, यहाँ से कोर्स देखना है, ऊपर से हमें क्या देखना है कोर्स, और यहाँ से क्या देखना है कॉलेज का नाम, और फिर यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपको कट ऑफ दी होती है, ठीक है। तो इस तरीके से देखना होता है। अब जो मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए थे रिलैक्सेशन का कैसे पता चलता है, तो रिलैक्सेशन के लिए आपको नीचे आना होता है पूरा कट ऑफ के अंदर। यहाँ पर कभी कभी न्यूज़पेपर वगैरह में तो कॉलम में साथ ही दे रखा होता है कितना रिलैक्सेशन दिया है किस कॉलेज में, लेकिन ये जो कट ऑफ है इसमें नीचे दिया हुआ था, तो मैं एक बार दिखा देती हूँ आपको कि आपको पता चल जाएगा इनकेस अगर आपको कोई रिलैक्सेशन मिलता है परसेंटेज में तो। तो इसमें जब आप यहाँ पे नीचे आते हो तो देखो यहाँ तक क्या था, वेट, हाँ यहाँ पे हमें यहाँ तक क्या इस पेज तक देखो पेज नंबर 8 पे हैं अभी हम, पेज नंबर 8 तक हमें क्या दी हुई है, कट ऑफ ही दी हुई है, ठीक है। लेकिन जब आप यहाँ पे आओगे पेज नंबर 9 पे तो यहाँ पे देखो रिलैक्सेशन दिया हुआ है। अब यहाँ पे ये सब कॉलम खाली है, इसका मतलब क्या है, आचार्य नरेंद्र देव कॉलेज में कोई भी रिलैक्सेशन नहीं दिया हुआ इन कोर्सेज के अंदर, और इनकी तो सीट्स भी नहीं थी ना यहाँ पे, यहाँ से इसमें कुछ सीट्स थी, ठीक है। तो रिलैक्सेशन कैसे पता चलता है इसको देखो यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे ये दिया हुआ है बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स में, और किस कॉलेज का दिखा रहा है ये, आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज का दिखा रहा है। और क्या बोला है, 1% relaxation for girls candidate in the aggregate only, मतलब कि जो आपका जो बेस्ट 4 का ये जो मार्क्स कंसीडर करते हैं यहाँ पर, तो उसमें जो रिलैक्सेशन मिलता है ना गर्ल्स को, जैसे कि सपोज इसकी 95 गई है तो जनरल वालों की, तो इसमें गर्ल्स के लिए कितनी परसेंटेज होगी, 94 भी होगी तो भी उनको एडमिशन मिल जाएगा। सपोज ओबीसी की 90 गई है तो अगर उसमें गर्ल्स का नाइन, एटी नाइन भी परसेंट मार्क्स रहा होगा ना तो उनको वो एडमिशन मिल जाएगा फर्स्ट कट ऑफ के अंदर, ठीक है। तो ये रिलैक्सेशन की बात हो गई यहाँ पे।
फिर यहाँ पे और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह या no concession for girls candidate वगैरह यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ आप पढ़ सकते हो, यहाँ पे पता चल जाता है हमें जब कट ऑफ आती है, तो इतना कोई हार्ड नहीं है। जब फर्स्ट कट ऑफ आपकी आएगी तो आपको पता चल जाएगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लो मेरे चैनल को, ताकि जब फर्स्ट कट ऑफ आए तो आपको सबसे पहले पता चल जाए कि कट ऑफ आ गई है और आप फटाफट से जाके जो भी आपका क्लोज डेट होता है उससे पहले आप अपना एडमिशन ले पाएँ उस कॉलेज में जाके, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो कि आपको प्रोवाइड कराना बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों को ये छोटी छोटी बातें नहीं पता होती। सपोज़ अगर हम ऊपर से ही देख लें और हम ये नीचे पूरी पीडीएफ ना देखें तो हमें रिलैक्सेशन का पता चलेगा ही नहीं कि गर्ल्स के लिए भी कोई रिलैक्सेशन है या अदर कास्ट के लिए कोई अलग से कोई रिलैक्सेशन दिया हुआ है यहाँ पे, तो ठीक है। तो इन चीज़ों को ही ध्यान में रखना होता है हमें। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी ये छोटी छोटी बातें लेकिन जो इंपॉर्टेंट है बहुत हमारे लिए वो पता चल जाए। And do not forget to subscribe and press the bell icon. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.